30 जुलाई के Current Affair के सेशन में dd academy की तरफ से आप सभी का स्वागत है। देखिए, इस वीडियो का पीडीएफ फाइल डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है, साथ ही साथ मॉक टेस्ट के पेपर का भी लिंक दिया गया है। तो चलिए Current Affair के सेशन को आगे बढ़ाते हैं। पहला सवाल है, उन्नाव दुष्कर्म दुष्कर्म मामले की पीड़िता के परिजनों से यूपी के उप उप मुख्यमंत्री ने मुलाकात की। तो यूपी के उप मुख्यमंत्री का नाम क्या है? तो ये दिनेश शर्मा जी हैं और <clears throat> आज जो है उन्होंने उन्नाव के दुष्कर्म पीड़िता के परिवार के साथ उन्होंने मुलाकात किया है, <clears throat> जो किंग जॉर्ज मेडिकल कॉलेज में पीड़िता अभी भर्ती हैं। ऐसे दिनेश शर्मा भी काफी विवादित हैं। इन्होंने सीता जी की जन्म तो टेस्ट ट्यूब बेबी के रूप में ही कर दिया था, जिसके ऊपर उनके ऊपर मुकदमा भी दर्ज हुआ है। अब नेक्स्ट आते हैं, कैफे कॉफी डे सीसीडी के मालिक और पूर्व विदेश मंत्री एस एस कृष्णन के दामाद 20/9 मतलब अब तो परसों हो जाएगा रात से मंगलुरु से लापता है। इनका नाम है वी जी सिद्धार्थ। वी जी सिद्धार्थ जो है, इनका एक पत्र भी आया हुआ है, अभी सामने आया हुआ है। इन्होंने उस पत्र में जो है सारे जो उनके जो क्या कहते हैं, उन्होंने लोन लिया था इस सीसीडी को बढ़ाने के लिए, पिछले दो साल से काफी आ, माली हालत खराब हो चुकी थी, बहुत सारे लोन उनके ऊपर हो चुके थे। तो उनका कहना है कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को लिखा है कि सभी वित्तीय लेन देन मेरी जिम्मेदारी है, कानून को मुझे और केवल मुझे जवाबदेह रखना चाहिए। तो एक तरह से ये तो एक सुसाइड नोट ही है। और एक बात तो तय है कि कोई भी बिजनेस एक अजीब सी संघर्ष है और संघर्ष में अगर आप हार जाते हैं तो उसका परिणाम कितना भयानक होता है, ये वीजी सिद्धार्थ के देखकर समझा जा सकता है। तो चलिए नेक्स्ट सवाल पे चलते हैं। जर्मन ग्रैंड प्रिक्स किसने जीता? ये मैक्स वेरस्टापेन है। इन्होंने ग्रैंड प्रिक्स को, जर्मन ग्रैंड प्रिक्स को जीता हुआ है, जो 28 जुलाई को जर्मन के हॉकेनहोम में आयोजित हुआ था।
और ये सबसे कम उम्र के फार्मूला ड्राइवर बने हुए हैं। अब नेक्स्ट आते हैं, केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा पारित बिल का नाम दे जो बच्चों के खिलाफ अन्य अपराधों के लिए यौन उत्पीड़न और कड़े दंड के मामलों में दोषियों को मृत्यु दंड प्रदान करता है। जी हाँ, ये काफी इंपॉर्टेंट है। और ये जो है पॉस्को 2019 है, जो इस साल जो है इसमें जो संशोधन हुए हैं और इस संशोधन के अनुसार जो है 24 जुलाई को ये संशोधन हुए हैं कि अगर यौन उत्पीड़न के मामले आते हैं और संगीन मामले आते हैं तो अब मृत्यु दंड ही आ, का प्रावधान इसके अंदर हो चुका है और जो होना भी चाहिए। अब नेक्स्ट आते हैं, एक चीज को मैं बोलना चाहता हूं, जैसे इसमें कल मैंने दिया था 17, 18, 20, आज मैंने 19 सितंबर का के भी सवालों को दिया है। आप जो भी तैयारी कर रहे हैं, सबसे मेरा निवेदन है कि कृपया इन सवालों को देखें, क्योंकि नेट से और कुछ किताबों से जब आप तैयारियां करते हैं और यहाँ पे जो दरअसल ओरिजिनल सवाल होते हैं उसके अंदर में अंतर आपको समझ में आएगा। क्योंकि देखिए, तैयारी करने में वक्त आप देते हैं, आप मेहनत करते हैं और जब एग्जाम में सवाल देखते हैं तो फिर आपको जो है लगता है कि अरे ये सब कहाँ से आया, ये कहाँ से आया जो है ये सवाल जो होता है, जैसे आप ग्रुप डी बोलिए, एनटीपीसी बोलिए या आप इसका बोलिए, एसएससी का बोलिए, इसके लिए क्या है कि पिछले साल के सारे सवालों को पर एक नजर डालना काफी जरूरी होता है। तो मैंने जो भी सवाल यहाँ पर दिया हुआ है उसका जो ओरिजिनल जो क्वेश्चन पेपर है उसको भी टैगिंग किया है। 19 तारीख का नहीं कर पाया हूं, कल सुबह मैं कर रहा हूं। तो कहने का मतलब है कि जो भी आप देख रहे हैं वो वही है और वैसा ही एग्जाम में आता है। ये केवल बताने के लिए मैंने आप लोगों को दिया हुआ है। इसका लिंक जो है आप जानते ही हैं, डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है। तो चलिए अपने सेशन को आगे बढ़ाते हैं। देखिए, हाँ, जो मैं बोलना चाह रहा था ये जैसे दिया हुआ है, देखेंगे सब में PDF of original question paper है। मतलब यहाँ क्लिक करेंगे तो जो आप एग्जाम की पेपर आपने, आपने तैयारी किया है तो उसके ओरिजिनल पेपर को देख लेते हैं। तो दिल में ये तसल्ली रखते हैं कि जो सीख रहे हैं सही सीख रहे हैं। चलिए अब नेक्स्ट चलते हैं। भारत नेपाल लॉजिस्टिक शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया?
देखिए इसमें एक ये जो भारत नेपाल लॉजिस्टिक शिखर सम्मेलन है, इसके जगह पे एक दूसरा नाम भी है, रसद शिखर सम्मेलन भी बोला गया है, मामला एक ही है। तो ये केपी ओली जो है, केपी ओली आप जानते हैं कि नेपाल के प्रधानमंत्री हैं, तो काठमांडू में भारत नेपाल रसद शिखर सम्मेलन बोलिए या लॉजिस्टिक शिखर सम्मेलन बोलिए, उसका उन्होंने उद्घाटन किया था। बाल पोर्नोग्राफी के दोषियों को कितने साल की कैद दी गई है? जी हाँ, इस बार पांच साल का दिया है, मिनिमम पांच साल का है, और दोबारा अगर आप पकड़े जाते हैं तो सात साल की है। तो समझ जाएंगे कि इसके ऊपर कोई भी वीडियो बनता है तो वो उतना ही ज्यादा अब इसमें जो है कानूनी प्रावधान को रखा गया है। अब नेक्स्ट आते हैं, आईएनएस तरकश किस देश के नौसेना दिवस परेड में भाग लेने पहुंचा है? ये रूस में पहुंचा हुआ है। आप जानते हैं कि रूस के साथ तो हमारा संबंध जो है काफी अच्छा है। तो हमारा जो जहाज है तरकश, तरकश जो है अभी रूस के सेंट पीटर्सबर्ग पहुंचा हुआ है और वहां के रूसी सेनाओं ने बड़े गर्मजोशी से आ, स्वागत भी किया हुआ है और ये जो है उनके जो नौसेना दिवस परेड में भाग लेने वाला है हमारे तरफ से आईएनएस तरकश। अब नेक्स्ट आते हैं, दुबई वर्ल्ड एक्सपो 2020 की थीम क्या होगी? तो देखिए ये छह महीने तक प्रोग्राम चलने वाली प्रोग्राम है। इसका जो थीम है connecting minds creating the future, ये एक बहुत ही आ, मतलब 20 अक्टूबर 2020 से शुरू होगा और 10 अप्रैल 2021 तक छह महीने तक ये चलेगा। तो इसके ऊपर आप जानते हैं कि जो इतनी एक प्रोग्राम अगर जितना ज्यादा दिनों तक चलता है उस पर सवाल आने की संभावना भी काफी ज्यादा हो जाता है। तो इसका थीम को फिर से याद रखते हैं, connecting minds creating the future, Dubai World Expo 2020, 20 अक्टूबर 2020 से 10 अप्रैल 2021 तक। अब नेक्स्ट आते हैं, छोटे शहरों के लिए केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय MOHUA द्वारा प्रस्तावित हल्की शहरी रेल परागमन प्रणाली, हल्की शहरी रेल परागमन प्रणाली का नाम क्या है जिसमें सवारों का कम प्रक्षेपण होगा, कम होगा, तो उसको मेट्रो लाइट नाम दिया गया है। ये जो एक नई तरह की ट्रेन आ रही है जियो 25 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड इसकी होगी और 300 यात्री को लेके जा पाएंगे। ये है छोटे शहरों में होगा और इसका नाम होगा मेट्रो लाइट। ये सब पिक देख के कहीं लगता नहीं है कि कहीं कभी तो होता है कि हम अपने देश में हैं या विदेश में हैं। चलिए अब नेक्स्ट आते हैं। हाल ही में भारत के सबसे तेज दूसरी ट्रेन वंदे भारत एक्सप्रेस, जिसे ट्रेन 18 भी कहा जाता है, का ट्रायल रन किस रूट पर किया गया? तो देखिए ये नई दिल्ली से कटरा तक का किया गया है। ये ट्रेन क्या मस्त दिखता है। ये 23 जुलाई 2019 को, मतलब इसी महीने, जम्मू और कश्मीर रूट पर भारत की सबसे तेज दूसरी वंदे भारत एक्सप्रेस, जिसे ट्रेन 18 भी कहा जाता है, ट्रायल रन किया गया है। आप जानते हैं कि ये चेन्नई द्वारा निर्मित ट्रेन है और इसकी स्पीड जो है 160 किलोमीटर पर प्रति घंटा है और ये दिल्ली से कटरा के बीच के जो समय 12 घंटा से घटाकर इस ट्रेन में 8 घंटा केवल हो जाती है। अब नेक्स्ट आते हैं, कल का जो सवाल था, जानबूझ के मैंने इसको आज ये रखा, कल मेरे से टाइपिंग छूट गया था और सभी का जवाब सही आया। एक ने केवल मध्य प्रदेश किया है। और मैं सबसे क्षमा मांगता हूं कि पिछले दो दिवस दो दिन से स्वस्थ थोड़ा सा खराब रहने के कारण मैं आप लोगों का जवाब नहीं दे पाया। कल आशा करता हूं कि सारे आपके सवाल का, आपके कमेंट्स का मैं जवाब दूंगा। मुझे आज भर के लिए माफ कर दीजिए क्योंकि मेरी तबीयत सही नहीं थी, जिसके लिए आ, मैं नहीं कर पाया। अब आज का सवाल है, ग्लोबल टाइगर डे दिवस कब मनाया जाता है? और मैं जानता हूं कि इस सवाल का जवाब भी आप अत्यंत सटीक देंगे। आप सब जो हर दिन कमेंट्स करते हैं, इसलिए आप सबको मेरा धन्यवाद। साथ ही साथ लेकिन एक चीज आपसे मेरा, आप लोगों से मेरा थोड़ा सा जो है, क्या कहते हैं, क्या बोलूंगा उसे, मैं थोड़ा सा दुखी अवश्य हूं क्योंकि जितना मॉक टेस्ट देना होना चाहिए उतने लोग नहीं दे रहे हैं, जबकि पहले से बहुत लोग दे रहे हैं। तो भी अभी भी मैं जो सोचता हूं जितना होना चाहिए उतना नहीं हो रहा है। और एक बात दोस्त जानना कि अगर आप Current Affair की तैयारी कर रहे हैं तो मॉक टेस्ट जो है वो एकमात्र रास्ता है। इसलिए देखेंगे कुछ भी हो जाए, मैं हर दिन का मॉक टेस्ट देता हूं। क्यों देता हूं? क्योंकि आप तैयारी कर सकें। तो आपने समय दिया, इसलिए आप सभी को मेरा बहुत बहुत धन्यवाद। Okay then, bye bye, thank you, जय हिंद।